ये छोटी सी चिप डिजिटल सेक्टर में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में तरक्की के नए पैमाने गढ़ने जा रही है। ये अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भारत को नई पहचान दिलाने जा रही है। आपके लिए एक नहीं, कई शुभ सौगातों का आधार बनेगी ये चिप। इससे पहले कि हम पूरा मामला आपको बताएं, उससे पहले जरा ये जान लीजिए कि केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव के हाथ में नजर आ रही ये छोटी सी चिप क्या कुछ कमाल कर सकती है।
वैसा ही Semiconductor इंडस्ट्री अब एक फाउंडेशनल इंडस्ट्री बन गई है। ये जो चिप्स हैं, ये चिप्स उपयोग में आती है करीब करीब आज की तारीख में हर चीज़ में। आपके हाथ में जो मोबाइल फ़ोन है या ऑटोमोबाइल कार है, आपके घर में जो फ्रिज है या टीवी है, हर एक चीज़ में जो ट्रेन है या एरोप्लेन है, हर चीज़ में चिप्स लगती हैं। एक एक ट्रेन में तो तीस तीस हज़ार के आसपास चिप्स लगती है। तो इसकी इम्पोर्टेंस इतनी हो गई कि आज तो कोई भी मैन्युफैक्चरिंग करो,
भारत समेत दुनिया भर के बाजार में ज्यादातर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम की निर्भरता Semiconductor चिपसेट पर है। मोबाइल से लेकर सैटेलाइट तक में चिपसेट का इस्तेमाल होता है। भारत में चिपसेट प्रोडक्शन शुरू होने के बाद electronics item, mobile phone, computer, medical उपकरण, होम अप्लायंसेज, गेमिंग हार्डवेयर, यहां तक कि कारों की कीमतों में भी गिरावट देखने को मिल सकती है। ऐसे में सरकार Semiconductor इंडस्ट्री में भारत के इस कदम को बड़ा क्रांति बता रही है।
तो भारत में कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स चिप्स की डिज़ाइन हो रही है। अब पीएम साहब ने, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जिस तरह से एक कॉम्प्रिहेंसिव Semiconductor प्रोग्राम बनाया है, पीएम साहब का फोकस हमेशा हमेशा ये रहा कि पूरा इकोसिस्टम बनाओ, कंप्लीट इकोसिस्टम बनाओ, जिसमें फैब भी हो, मैन्युफैक्चरिंग भी हो, डिज़ाइन भी हो, उसका आगे उपयोग भी हो।
गुजरात देश का पहला राज्य है जहां ये चिप फैक्ट्री लगाई जाएगी। सरकार ने इसके लिए दुनिया भर में मौजूद बड़ी कंपनियों को भारत में अपना प्लांट सेटअप लगाने का न्यौता दिया है। अब तक भारत Semiconductor चिप का इंपोर्ट करता आया है। इसकी वजह से कार और मोबाइल समेत कई इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल प्रोडक्ट्स को बनाने की लागत काफी बढ़ जाती है। लेकिन अब ये Semiconductor चिप भारत में ही तैयार की जाएंगी। उम्मीद है कि इसकी शुरुआत दिसंबर 2024 से ही होगी और इसके साथ ही भारत को मिलेगी अपनी पहली मेड इन India चिप जो दुनिया के सामने होगी। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.